हेलो हाँ बच्चों कैसे हो आप आज हमारा जो फिफ्थ पार्ट है इसको लिए करके मैं आपके सामने हूँ एसस्टी इंटेटेंट्मेंट में आपका स्वागत है और उमीद कर रही हूँ आपको समझ में आ रहा होगा इससे वही बात कहना चाहूंगे टेंशन हमारी है इंटेटेंट्मेंट आपका है मेरी साथ बने रही है आपको टैंट में बहुत अच्छे मार्स मिलेंगे और बहुत अच्छे से असस्टी आपको समझ में आएगी क्योंकि मैं पूरी NCRT को ले रही हूँ आपको अच्छे से एक्स्प्रीन कर रही हूँ एग्जाम्पल्स दे रही हूँ आपको पीडियक प्रवाइट कर रही हूँ नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है लेंड यूस पैटर्न इन इंडिया में जो लेंड रिसॉर्स है उसका क्या पैटर्न है The use of land is determined both by physical factors such as topography, climate, solitude as well as human factors such as populations, density, technological, capability and culture and traditions etc. देखिए जो land है वो कैसे determined हो रही है उसका जो use है कैसे determined होता है उसकी दो factors है यहाँ से कोर्षन साब का बनता है कि जो land का use है उसको कैसे determined किया जा सकता है तो उसकी दो factors है एक तो physical factors और एक आप कहेंगे human factors तो physical factor में क्या क्या चीज़े आजाएगी टोपोग्राफी, टोपोग्राफी का मतलब हो गया कि आपकी जो land है उसकी क्या संगरचना कैसी है उता जड़ा हो अगर है यह सब कैसा है उस्टेंड का climate, climate means कैसा वहाँ पर hot climate है, moderate है किस तरह का climate है, cold है वो भी आपकी जो है land को उसकी uses को determine करेगी soil types कैसे है, कि किस तरह की वहाँ soil है, आगे इस chapter में हम soils की बारे में भी बढ़ेंगे कि कई तरह की soils है, जिसके according अला-अलाग तरह की crops होती है और जैसे humus, जिस soil में ज़्यादा होता है, तो वहाँ पर ज़्यादा अच्छे से grow होते हैं, plants वगर है, aloales, soil है, वो cultivations के लिए अच्छी होती है, तो इस तरह से soil types जो है, वो भी आपके land के uses को determined करती है, यह तो physical factors हो गए, अच्छा, human factors में क्या जाएगा, population density, वो भी क्योंकि यह population density जादा है, तो land का uses जादा होगा, technological capability और culture traditions क्या है, यह सब जो चीज़े हैं, यह human factors है, यह भी आपके land के uses क determined करती है, तो अगर यह एक question यहां से बनता है, जिसको मैंने अच्छी से explain किया है, next आता है आपका total geographical area of India, 3.28 million square kilometer, जो हमारा India का total geographical area है, वो कितना है, 3.28 million square kilometer है, land use data, लेकिन इस पूरे जो हमारी land है, उसमें कितना use आता है, land use data, however, is available only for 93% of the total geographical area, दिखिये, जो जितना हमारा geographical area है, उसका 93% ही हमारे जो land है, वो use में आ रही है, अवेलेबल है, यह के लिए, क्यों, because the land use reporting for most of the north east states, except Assam has not been done fully, कि कितना land का use हो रहा है, जो हमारे north east state है, Assam को छोड़के, उन्होंने क्या किया, fully data को नहीं record किया है, moreover, some areas of Jammu and Kashmir, occupied by Pakistan and China, have also not been surveyed, Pakistan and China ने जो Jammu and Kashmir के area को occupy किया, वो भी survey नहीं किया गया, तो north east के state Assam को छोड़के, उन्होंने data को पुरा, पुरी land को survey नहीं कर पाये हैं वो, और Pakistan and China ने जो occupy किया है, Jammu and Kashmir का area, वो भी survey नहीं हुआ है, इसकी वज़से हमारे पास, जो, जितना हमारे पास land है, उसमें सिर्फ 93% जो है land को ही हम क्या कर पा रहे हैं, हमारे पास उसकी data है, उसको उन्यूज कर पा रहे हैं, तो यह question यहां से आता है, कि 93% of total geographical area ही available क्यों है, तो इसका reason यहाँ पे हमें इबाताना पड़ेगा, कि North East State जो है असम को छोड़के उनके पास पुनी data नहीं है, और जम्मो और कश्मीर में जो पकिस्तान और चाइना ने occupy किया है, वो भी survey नहीं किया गया है, clear, अच्छा, next अब हम देखते हैं कि हमारे पास यह जो एक pie chart आपके सामने नजर आ रहा है, सबको दिख रहा है, इस pie chart को मैं थोड़ा से explain करती हूँ, देखी, इसमें दो pie chart दे रखे हैं, और पूरी colorful है, और इसमें यह जो first pie chart है आपका, इसको देखिए, यह आपका general land use categories दे रखे हैं, 1960-61 का data है, और यह second है जो general land use categories, 2008-9 का data है, इसमें आप देखिए कि जो हमारा forest है, forest जो है 18.11% का area हमारा forest का था, अब की data में 1960-61 में और 2008-9 में हमारा 22.78% forest का आता है, इसमें पहले से forest का area थोड़ा सा बड़ा है, बट फिर भी हम इससे बहुत अच्छा नहीं कह सकते, क्योंकि 33% जो है, वो forest होना चाहिए, तो उसके according तो हम देखिए तो बहुत कम है, हलांकि हमारे जो यह पहले की data में थोड़ा यह बढ़ावा दिख रहा है, आगे आप देखिए कि जो barren and uncultivable wasteland है, वो यहाँ पे 12% दे रखी है, जो यहाँ पे 8.6% है, यानि पहले से कम हुई है, एरिया अंडर non-agriculture uses में यहाँ पे 4.95% है, जो करीब करीब है, अभी इसमें क्या है, आपके यह बराबर ही नजर आ रहा है, अच्छा, इधर आप यह देखिए, जो permanent pasture and grazing land है, वो यहाँ पे देखिए 3.73% है, और यहाँ पे यह आपका जो आ रहा है, यह 4.76% है, ठीक है, और area under my tree crops and grows में यह देखिए, यहाँ का यह जो area है, आपका, जहाँ पे यह miscellaneous trees, crops and grows है, यह purple में यहाँ दे रखा है, आपका, जो कितना है, यह 1.5% है, एक चीज़ मैं आपको इसमें बताएंगे, कि यह जो आपका net shon area है, net shon area जो दे रखा है, यहाँ पर आप इन देखिए, 45.26% है, जो अब net shon area हा रहा है, 46.24% है, यह पहले से थोड़ा सा बढ़ावा दिख रहा है, लेकिन बहुत जादा बढ़ावा नहीं नजरा आ रहा है, इसका कारण क्या है, कि देखिए, जो परती भूमी होती है, इसलि मैंने आपको वीडियो में भी बताया था, कि जो परती भूमी होती है, उस परती भूमी में, एक तो हम ऐसी भूमी लेते हैं, परती भूमी का मतलब कि, जैसे एक साल हमने उसको, जो करण्ट है, जैसको कहेंगी वातमान परती भूमी, यहाँ आपको इस समय यहाँ पर पिस less than one agricultural year, कि यहाँ बतमान परती भूमी में तो कौन सी भूमिया जाती है, जो करीब एक साल यह, एक साल से कम, इसमें क्या नहीं हुए है, खेती नहीं हुए है, और other than current fellow, इसमें क्या होता है, कि यह जो भूमी है, इसको use नहीं किया जा रहा है, यह करीब एक से पांच साल तक बिना खेती के, ऐसे ही बिना कर्टी विजट करें भी छोड़ी गई है, क्यों हो सकता है, इसकी condition बहुत पूबर हो, इसकी वज़े से इसको छोड़ा गया है, तो यह other than current fellow, यानि वर्दमान परती भूमी के अलावा, जो भूमी है, वो आ जाती है, तो होता क्या है, कि इसे ह हम net shown areas में हम नहीं लेते हैं, फैलो लेंड को हम net shown areas में नहीं लेते हैं, बट कुछ ऐसा किया जाए, जैसे कि मानलो, कि उसी चाय की सालों का विस्तार करके, इस तरह से, या कुछ अच्छे जो फटिलाइजर्स वगर का यूज़ करके, टेक्नोलोजी के थूरू, हम क्या करे यदि current fellow land or other than current fellow land को यदि हम बढ़ा दें, तो क्या होगा कि net shown area है, वो हम बढ़ा सकते हैं, उसको हम और increase कर सकते हैं, हलांकि हमारा यह जो है अभी net shown areas इतना ज़्यदा बढ़ा नहीं है, लेकिन हम यदि इनको include करें, तो आप यह देख सकते हैं, यह 46.2% हमारा net shown area था, इस इसमें यदि में 4.76 जो है आपका current fellow land and 3.37% वाला fellow other than current fellow है, इन दोनों को यदि किसी साधनों के धुई, इन दोनों को यदि cultivation के लायक बना दिया जाए, तो आप ही देखिए 4.76 और 3.37 को करीब हम मिला दें, तो 7, 7 करीब हम 7 ही ले लेते हैं, 7% को यदि हम इसमें add कर दें, 46.24 परसेंट को, तो अलब ये करीब 7-8 परसेंट के असपरस add करकी 54 परसेंट के करीब आपका data जो है पहुँझ जाएगा, यानि कि हम net shown areas को 54 परसेंट तक हम बढ़ा सकते हैं, तो मैं उम्मीद करती हूँ, यह आपको अच्छे से clear हुआ हूगा, और अब आगी देखिए, इसमें बताया है कि the land under permanent posture has also decreased, हमने अच्छे से अभी explain किया है कि जो land है, जिसमें जो चरागा की भूमी थी permanently, वो पहने से decreased हूई है, How are we able to feed our huge cattle population on this pasture land? अब हम हमारे लिए समस्या है कि हमारे जो cattle हैं इनकी भी population इतनी जादा है, और इस limited pasture land की होते हूँ हम इनको कैसे feed करें, and what are the consequences of it? क्योंकि population भी बढ़ रही है, साथ में land का uses भी बढ़ा है, तो इनकी चक्र में यह जो आपके partial land है, वो उनमें गिरावट भी आई है, Most of the other than the current fellow lands are either of poor quality or the cost of cultivation of such land is very high. मैंने आपको बताया था कि यह जो current fellow lands के अलावा, जो other than the current fellow lands थी, वो जो land है कि उसको करीब 1-5 सार तक भी ना cultivation के ऐसे ही छोड़ा गया था, तो उसका reason क्या हो सकता है, उसका reason यही है, कि यह तो यह तो उसके poor quality है, या फिर उसके cost of cultivation है वो बहुत जादा high आती है, इसकी व lands are cultivated once or twice in about two or three years and if these are included in the natural area, then the percentage of analysis in India comes to about 54% of the total reporting area, exactly वही बाग जो मैंने भी पाई चार्ट से आपको बताई थी, यही हम क्या करें, दो यह तीन साल के लिए ही हम चाहें, इस जो यह land है, जो cultivated नहीं हो रही है, इसको cultivation की लाइक बना दिया जाए, और उसको natural area इसके percentage को हम जोड़े हमारा NSA, NSA नहीं नेक्षान area जो है, हमारा करीब 54% तक बढ़ सकता है, ठीक हैं, एंक्लियर, the pattern of natural areas varies greatly from one state to another, देखिए, जो यह area है, ऐसा नहीं है कि 54% है, यह हर जो state है, सम्में सेम है, यह यह वैरी करता है, अलर्लग जागे की अकॉर्डिन, जागे पन्जाव एं हरियाना एंड लेस दें 10% इन अरुनाचल प्रदेश, तो देखिए कि 80% के करीब तो पन्जाव हरियाना, कि वहा अच्छा नेच्षान area वहां पर कल्टिवेशन अच्छा होता है, यह वहां पर 80% के करीब NSA आपको मिल रहा है, जब कि अरुनाचल forest area in the country is far lower than the desired, 33% of the geographical area as it was outlined in the national forest, तो यही मैंने आपको बात बताई थी, कि इस पाइचार की थूभी, कि जो हमारा forest area पहले की दुना में तो पढ़ा है, बत फिर भी इसको हम जादा नहीं कह सकते, क्यों नहीं कह सकते हैं, क्योंकि 1952 में जो national forest, to national forest policy बने थी, उसके according करीब कितना होना चाहिए, 33% होना चाहिए, तो आप लोग क्या बताएंगे कि 33% होना चाहिए, it was considered essential for maintenance of the ecological balance, और ये ecological balance को maintain करने के लिए भी बहुत ही जादा जरूरी है, दानलिवली होड अफ दे मिलियंस फीपल वो लिव अन दा प्रिंस फीज फॉरस्ट इपंट अपन इन खॉर से ऐसे लोग हैं, जो जिनका रोजगा और सब कुछ उनका जीवन हापन जो है, वो इसी forest पे डिपंट करता हैं, a part of the land is termed as wasteland and land put to the other non-agriculture uses, wasteland include rocky, aride and desert area and land put to other non-agriculture uses includes settlements, road, railways, industries etc. तो देखी, wasteland में भी क्या आजाता है, rocky, aride and desert area, और ऐसी तरकी इन जो land है, जो यूज में नहीं आ रही है, non-agriculture uses है, इसका उसा भी wasteland में आ जाती है, इसके अलावा, roads, railway, industries में जो land आ गई है, वो भी आपकी क्या है, यह सब आपके इसमें आ जाएगी, wasteland में ही सब आ जा use of land over a long period of time without taking appropriate measures to conserve and manage it, लगाता है किसी लेहन का है, किसी भी चीज़ का लगाता है, यूज करेंगी, तो उसका नुकसान कुष्णा कुष्णा कुष्छ होगा, तो land का continuous use होगा, लंबी समय तक without taking appropriate measures to conserve, उसको बचाने के लिए appropriate measures नहीं है, हम आपके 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 अपनाएंगे, उसको manage नहीं करेंगे, तो क्या होगा, उसका result क्या निकलेगा, उसका result land degradation निकलेगा, यानि कि जो आपकी land है, उसकी quality, उसकी down हो जाएगी, उसमें उतना नहीं, उसकी utility नहीं रहेगी जितनी पहले थी, तो इस लिए यह बहुत ही important है, कि जो continuous land use हो रही है, करना चाहिए, इसको ही land degradation कहेंगे, और next जो हमारा topic है land degradation वो मैं next video में ही बताऊंगी, लेकिन उससे पहले अभी तक जो हमने पढ़ा इसको थोड़ा सा revise में अपने notes के थूँ, और पिसले वीडियो में भी मैंने जो बताया था उसको भी मैं इसी note में थोड़ा शामिल कर रह ही हूँ, आपके सामने मैं अपने जो notes हो दिखा रही हूँ, let's see, हाल जी तो दिखी, land resource जो हमारा resource था, बहुत important resource है land resources, land क्या होती है, we live on land, we live on land, we perform our economic activities on land and we use it in different ways, we live on land पे रहते हैं, जो भी economic activities है, land पर ही perform कर रहे हैं और इसको हम different ways से use कर रहे हैं, कि वैने पिसले वीडियो में भी आपको इन बात बताई थी, India has land under a variety of relief features, namely mountains, platews, plains and islands, इंडिया जो है, उसके पास काफी रिवी features हैं, जैसे कि mountains and platews, plains and islands वगर है, gross crop area क्या होता है, ऐसा area, area shown more than once in an agricultural year, plus national area, वो आपका क्या होगा, gross crop area, जैने कि ऐसा area जो आपका है, एक जो agriculture year है, या उससे कम area में जो बोया गया है, उसके साथ में natural areas मिला दिया जाता है, वो आपका क्या हो गया, gross crop area हो गया है, में पिसले वीडियो में जो आपको बताया था, वो थोड़ा साथ का, जो है आपका pie chart, वो मैं यहां पर दिखा रही हूं, कि हमारे यहां 43% plains है, और 30% अपका mountains है, 27% अपका, क्या है, टेट्यू है, ठीक है, छा, next रहता है, land uses pattern in India, land का जो use है, इंडिया में इसका क्या pattern है, तो इसके दो factors हैं, जो मैंने आपको explain किये थे, physical factors और human factors, तो जो physical factors हैं, उसका दे रखा है, topography, उसमें रग, topography आजाता है, step stops आजाते हैं, rocky terrain, और not fit for cultivation, यह सब जो हैं, यह जो चीजे हैं, यह सब cultivation के लिए factor नहीं है, तो ऐसी land क्या है, use नहीं आ सकती है, climate भी बहुत बड़ा factor है, ऐसी reason, reason having extreme hot or cold climate are not suitable for growing crops, जहां पर बहुत जाता गरम है, जैसे कि आपका रिगेस्तानी इलाका है, जहां temperature बहुत हाई होता है, और जिसके लेदाख वगरे, जहां बहुत ही cold climate है, लेदाख वगरे में, वहां पर आपके crops वगरे होना बहुत मुश्किल हो जाता है, soil type जो है, वह भी आपकी बहुत important है कि वह लेंड को कैसे यूज किया जाए, soil rich in humus are good for growing crops, crops को grow करने में, जो humus से सहीमत, जिसके soil में होती है, वो अच्छी रहती है, aloeval soil are most suitable for cultivation, और जो aloeval soil है, वो cultivation के लिए बहुत सही होती है, human factors, human factors में क्या क्या आजाता है, population density, जहाँ जादा होगी, population density वगरे, वो आपके land का uses जादा हो जाएगा, और cultivation में लेंड कम रह जाएगी, technological capability, culture and traditions वगरे, human factors जो है, यह भी आपके soil uses को इप्राक्ट करते हैं, और इसी तरह से मैंने आपको अच्छे से explain करा था, कि जो land है, उसका continuous use होता जाएगा, उसको maintain नहीं रखा जाएगा, उसके conserve करने के लिए, जो तरीके हैं, उनको follow नहीं किया जाएगा, तो क्या होगा, land का degradation होगा, जो मैं next आपको वीडियो में दिखाऊंगी, और मैं आपसे यहीं उम्मीद करती हूँ, जाने से पहले, एक रिट्वेस्ट है मेरी, कि मेरी जो वीडियो है, को like करें, subscribe करें, अपने suggestions दें, और जो PDF है, मेरी notes की, आपको description box में मिल जाएगी इसका link, आप उसके तुरू आप अपना notes को maintain कर सकते हैं, उमीद है, आपने SSD entertainment की study को अच्छे से internet, entertainment की तुरू पढ़ा होगा, समझावोगा, thanks for watching my video, bye बच्चो.